दोस्तो प्लेट्स डाउन होने के कारण और उपाए कही होती है एक स्वस्थ व्यक्ति के श्रीर में 5-6 लिटर खून होता है जो मुखे रुप से तरलपदार्त, लाल और सफेद रखते कोशकाओं के अलावा कई अन्य तत्वों से मिलकर बना है उन्हीं तत्वों में से एक प्लेट्स लेट्स भी होती है एक स्वस्थ व्यक्ति में के एक वर्ग मिललीटर रख्त में प्लेट्स लेट्स की संक्या डेड़ से 4 लाग तक होती है और रक्त में प्लेड की कमी की थ्रॉंबो साइट प्ईनीय गरू में जाना जाता है ब्लेड में मुझूद बेरी सुक्षम करना होती है जो जिस्ये जांच के दुरानी देखे जा सकती है ब्लेड आपके कैसी कोश्का ही होती है जो रक्त को बेहने से रोकती है श्रीर में किसी चोट या अन्य कार्ण से रक्त वाईका में रक्त स्त्राव होने पर प्लेड्स संक्यत मिलना शुरू कर जाता है जिसके द्वारा खून को रोगना कारिय किया जाता है श्रीर में प्लेट्स की संख्या नियमित बनी रहना भेज जरूरी है अगर प्लेट्स की संख्या दस हजार से कम हो जाए तो ब्लीडिंग की अशंका बढ़ जाती है श्रीर में प्लेट्स के संख्या कम या ज़्यादा होने पर आपको कई तरह के रोग होना शुरू हो जाते हैं तो आइए विस्तार से जानते हैं प्लेट्स के वन डाउन होने के कारण और उपाई के बारे में सबसे पहले जानते हैं प्लेट्स डाउन होने के कारण प्लेट्स डाउन होने के कई कारण हो सकते हैं जैसे इंफेक्शन, अनुवांशिक रोग, टाइफाइड, डेंगू, मलेरिया, गर्भवस्ता, बलड कैंसर, शराब का नियमे 7, यक्त की सिरोसिस, रक्त में बक्टिरिया या इंफेक्शन, और आटो इम्यून रोग, आयरन के क कमी, विटामिन B12 की कमी, और कई द्वाओं के कारण भी शरीड में प्लेट्स की कमी हो सकती हैं, प्लेट्स डाउन होने पर कई लक्षन देखने को मिलते हैं, जैसे दातों और मसूडों से खोन निकलना, पिशाब से खोन निकलना, एलिन का साइज बढ़ जाना, नाक से खो करी होना, दोस्तों प्लेट्स की संख्या को समाने रखने के लिए कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे साबुत अनाज का सेवन करें, विटामिन C युक्त पदार्थ का सेवन करें, और प्लेट्स रेट को बढ़ाने के लिए कम से कम साथ से आर घंटे नहीं द काउंटर यानि बिना डॉक्टर की परची की द्वाई लेन से पहले डॉक्टर से सला लें, और प्लेट्स की संख्यों को बढ़ाने के लिए रोजाना एक से दो लाल अमरूद जरूर खाएं, इसके अलावा भी कुछ घहलों पाएं हैं, वो भी आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी हैं, जिनके साइधा साब प्लेट्स को ठीक रख सकते हैं, इसे पहला है चुकंदर, प्लेट्स पढ़ाने के लिए चुकंदर का सेवन बहुत ज़ला फाइदे मन्द हैं, क्यूंकि चुकंदर में अंटी उक्सिदें स्कुन पाई जाती हैं, और जिसमें जरूरी पोशिक तत्व होती हैं, जो प्लेट्स को बढ़ाने कारे करते हैं, और श्रीर के रोग प्रतियों तक शम्ता को भी मजबूत करने में सहाई कहें, दूसरा है आवला, प्लेट्स के स्थर को बढ़ाने के लिए आवला बहुत ही फाइदा करता है, आवला में विटामिन C की उच मात्रा पाई जाती है, जो प्लेट्स के उत्पादन को बढ़ाने और प्रतिरक्षा परनाली को बढ़ावा देने में मदद करती है, तीसरा है दोस्तो अलवेरा, अलवेरा में पाई जाने वले पोशिक तत्व, प्लेट्स को बढ़ाने कारे करते हैं, प्लेट्स की मात्रा में रुजाना एलवेरा का गुदा खाएं और इसके अलावा आप इसका जूस भी बना कर पी सकते हैं चोथा दोस्तों पपीता प्लेट्स को बढ़ाने के लिए पपीता और पपीते की पत्यों का जूस इसका सेवन कर सकते हैं बहुत ही फाइदा करता है और 2009 में मले पपीता खाएं या पपीता के पत्तों से बने जूस का सेवन करें अगला दोस्तों किश्मिश किश्मिश में भरपूर मात्रा में आयरन पाया जाता है जो शरीर में रखत पादन को उतेजित करने में सहाइक है यानि शरीर में खून की कमी को दूर करता है और प्लेयर्स को है nhất आप गिश्मिश को कई प्रकार से अपने अहार में शामिल कर सकते हैं यह जिए स्वास्ते लाव प्रदान करते हैं अगला दोस्तक कद्दू कद्दू में भीटामिन एक इन घुरपपूर महत्रह पाई جाती है जो फिले में कास में महत्य अपन भूमका निभाती है कद्दू श्रीर की कोश्काओं दारो उत्पादित प्रोटीन को नियंतिर्द करता है जो रख्त में प्लेट्स की संख्या को बढ़ाने के लिए अब कद्दू के ताजा अरस के साथ शहाद का सेवन भी कर सकते हैं अगला उपाई दोस्तों पानी प्लेट्स बढ़ाने के लिए पानी भरपूर मात्राइं पीएं क्योंकि रख्त कोश्काओं पानी और प्रोटीन से बनी होती है इसलिए पूरे दिन में बहुत अधिक पानी पीने की सला दी जाती है लेकिन प्लेट्स के स्तर को बढ़ाने के लिए ठंडा पानी पीने से बचें क्योंकि यह आपके पाचन तंतर को परभावित कर सकता है ठंडा पानी के बजाए फिल्टर और शुद्ध पानी पीएं जो की कमरे के तापमान पर हो और यह श्रीर में अधिक तरक्त कोश्काओं उत्तपाद में मदद करेगा पलेट्स क जैसी पत्यदार सब्जियों में विटामिन के की भरफूर मात्रा पाई जाती है जो कम प्लेट्स को बढ़ाने मदद करती है उचीत बल्र क्लोटिंग के लिए विटामिन के बहुत अवश्यक है जो अत्यादिक रखत स्तलाव के जोक्यम को कम करता है दोस्तों अगर किसी व भी इसका फाइदा उठा सकें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना साथ में लगए बैल आइकोन को भी दुबाद देना ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहली आपको मिल सकें अब अपनी दोस्त को इजाज़त दीजिए फिर मिलते हैं अगले व